नमस्कार दोस्तों, Vastu Gyan में आपका स्वागत है। आजकल विज्ञान काफी आगे पहुंच चुका है और इसी के दम पर आज नामुमकिन बात भी मुमकिन लगने लगी है। लेकिन विज्ञान के बावजूद भी इस दुनिया में कई जगह ऐसी है जिनके बारे में सुनकर आज भी आश्चर्य होता है। वैसे अगर बात भारत की करें, आज भी भारत में आए दिन कोई न कोई चमत्कार सुनने को मिलता रहता है। अजब गजब किस्से भी सुनने को मिलते ही रहते हैं। लेकिन क्या कभी आपने सुना है एक मंदिर जहां पर फर्श पर सोने से महिलाएं गर्भवती हो जाती हैं? आपको सुनकर थोड़ा अजीब लग रहा होगा, लेकिन यह सत्य है। भारत के एक मंदिर में यह मान्यता है कि यहाँ फर्श पर सोने से महिलाएं गर्भवती हो जाती हैं। आज हम आपको भारत के इस अनोखे मंदिर के बारे में पूरी जानकारी देंगे। वैसे तो आपने सुना ही होगा कि संतान प्राप्ति स्त्री और पुरुष के संबंध के बाद ही होती है और संतान प्राप्ति ना होना वैज्ञानिकों के अनुसार शुक्राणुओं की कमी माना जाता है। वैसे भी महिलाएं संतान प्राप्ति के लिए ना जाने कैसे कैसे कष्टों से गुजरती हैं, लेकिन यहाँ तो सिर्फ फर्श मात्र पर सोने से ही संतान की प्राप्ति हो जाती है। दरअसल हिमाचल के मंडी जिले की लड़भड़ोल तहसील में सिमस गांव में एक देवी माँ का मंदिर है, जहां ये मान्यता है कि निसंतान महिलाओं के फर्श पर सोने से संतान की प्राप्ति होती है। नवरात्रों में हिमाचल के पड़ोसी राज्यों पंजाब, हरियाणा और चंडीगढ़ से ऐसी सैकड़ों महिलाएं इस मंदिर की ओर रुख करती हैं जिन्हें संतान प्राप्ति नहीं होती। हिमाचल प्रदेश के मंडी जिले में सिमस नामक खूबसूरत स्थान पर सिंस माता सिंसा मंदिर दूर दूर तक प्रसिद्ध है। माता सिंसा को संतान प्राप्ति यानी कि संतान देने वाली माता माना जाता है। यह विशेष तौर पर निसंतान दंपति को संतान देती है। दोस्तों, नवरात्रों में निसंतान महिलाएं मंदिर परिसर में डेरा डालती हैं और दिन रात मंदिर के फर्श पर सोती हैं। ऐसा माना जाता है कि जो महिलाएं माता सिंसा के प्रति मन में श्रद्धा लेकर आती हैं, माता सिंसा उनको सपने में मानव रूप में या प्रतीक रूप में दर्शन देकर संतान का आशीर्वाद प्रदान करती है। और यदि दोस्तों कोई महिलाएं सपने में कंद, फूल या फल प्राप्त करती है तो उन महिलाओं को संतान का आशीर्वाद मिल जाता है। यहाँ तक कि माता सिंसा आने वाली संतान के लिंग धारा का भी संकेत देती है। जैसे कि अगर किसी महिला को अमरूद का फल मिलता है तो समझ लीजिए कि लड़का होगा। अगर किसी को सपने में भिंडी प्राप्त होती है तो समझ लीजिए कि संतान के रूप में लड़की प्राप्त होगी। अगर किसी को धातु, लकड़ी या पत्थर से बनी कोई वस्तु प्राप्त होती है तो उसे संतान नहीं होगी। कहते हैं कि निसंतान सपना प्राप्त होने के बाद भी यदि कोई औरत अपना बिस्तर मंदिर परिसर से नहीं हटाती है तो उसके शरीर में खुजली भरे लाल लाल दाग उभर आते हैं और उसे मजबूरन वहां से जाना पड़ता है। दोस्तों, सिंसा माता मंदिर के पास एक पत्थर और एक मंदिर स्थित है जो बहुत ही प्रसिद्ध है। इस पत्थर को दोनों हाथों से हिलाना चाहो तो यह नहीं हिलेगा और अगर आप अपने हाथ की सबसे छोटी उंगली से इस पत्थर को हिलाओगे तो यह हिल जाएगा। जी हाँ, यह पूरा चमत्कार से भरा हुआ मंदिर है। अगर आपको कभी इन मंदिर के दर्शन करने का मौका मिले तो आप इस मंदिर के दर्शन जरूर कीजिएगा। इसी के साथ ही दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे आप लाइक कीजिए, अपने दोस्तों और रिश्तेदारों के साथ शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करें ताकि नया नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। धन्यवाद दोस्तों।